तो पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, जैसे दे रखा है कि वास्तविक संख्याओं के संबंध में गणित की, गणित के अध्यापिका सुशीला देवी का कथन इस प्रकार हो सकता है। मतलब सुशीला देवी एक अध्यापिका है और इन्होंने वास्तविक संख्या के बारे में बताया, तो उनमें से निम्नलिखित में से कौन सा कथन हो सकता है इनका। जैसे पहला है वास्तविक संख्याएं परिमेय होती है, दूसरा वास्तविक संख्याएं अपरिमेय होती है, थर्ड क्वेश्चन थर्ड ऑप्शन है वास्तविक संख्याएं परिमेय तथा अपरिमेय संख्या होती है, और फोर्थ है वास्तविक संख्याएं केवल सम संख्या होती है। ठीक है, तो यदि यार आपने वास्तविक संख्या अच्छे से पढ़ रखी है या डेफिनेशन आपको ढंग से पता है तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा इसका राइट आंसर कि जो वास्तविक संख्याएं वो परिमेय तथा अपरिमेय दोनों होती है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं, जैसे दो बटे तीन, पाँच, सात, ठीक है, ये हो गई परिमेय संख्या, और अपरिमेय संख्या के अंतर्गत आ जाएगी करनी तीन, करनी पाँच और पाई, ठीक है, ये हो जाएगा पाई, और इन दोनों के सम्मिलित रूप को ही हम बोल सकते हैं क्या, वास्तविक संख्या। ठीक है, तो आप इतना याद रख लीजिए यार कि जो वास्तविक संख्या के अंतर्गत क्या आता है तो परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों प्रकार की संख्याएं आती है। इसीलिए जो सुशीला देवी जो कि गणित की अध्यापिका, इन्होंने यही कथन बोला होगा, कथन बोला होगा कि वास्तविक संख्याएं परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्याएं होती है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपको दे रखा है कि नेहा, ठीक है, जो नेहा है अपने भाई को पढ़ाती है, जो नेहा है अपने भाई को पढ़ाती है, उसका भाई कक्षा पांचवी का छात्र है। ठीक है, उसके बाद आगे दे रखा है कि संख्या 3560 को लिखते हुए नेहा ने यह चार अंकों की संख्या है, मतलब यह कह दिया नेहा ने कि ये जो 3560 है वह चार अंकों की संख्या है। यह संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित होती है, बिल्कुल विभक्त होती है। इस संख्या के विभाज्यता की जांच करने के लिए सूक्ष्म एवं सटीक, ठीक है, ये स्पेशली याद रखिए, सूक्ष्म एवं सटीक तरीका कौन सा है। यदि नेहा के भाई ने सही उत्तर दिया, ठीक है, उत्तर सही दिया है नेहा के भाई ने, और सूक्ष्म और सटीक तरीका कौन सा है, तो पहला ऑप्शन जैसे है 3560 को सीधे सीधे पांच से विभाजित की जा सकती है। सेकंड है जिस संख्या के अंत में या इकाई के स्थान पर जीरो या पांच हो उसे पांच से विभाजित, पांच से पूर्णतः विभक्त हो जाती है ऐसी सारी संख्याएं। थर्ड है इस संख्या के अंकों का योग उसके, ठीक है, करके पांच से भाग देकर विभाज्यता की जांच करेंगे। और फोर्थ ऑप्शन है कि यह संख्या पांच से विभाजित होगी। तो यदि आपने डिविजिबिलिटी नाम का जो चैप्टर है पूरा पढ़ रखा होगा तो आप जानते होंगे कि अगर कोई संख्या पांच से विभाजित है, ठीक है, कोई संख्या अगर पांच से विभाजित है तो उसके इकाई का अंक या तो जीरो होना चाहिए तो पांच होना चाहिए। ये रूल आपने पढ़ रखा होगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका राइट आंसर कि जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में या इकाई के स्थान पर जीरो हो या तो पांच हो, वो पांच से पूर्णतः विभाजित होगी। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन जो होगा उसका आंसर होगा सेकंड। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा, गणित में निम्न में से कौन सा चरण समस्या समाधान विधि का नहीं है, ठीक है। तो जो गणित है उसमें एक ऐसा कौन सा चरण है जो कि समस्या समाधान विधि का नहीं है। तो पहला ऑप्शन आपको दे रखा है शारीरिक सौष्ठव को अधिक महत्व देना, सेकंड दिया है आंकड़ों का संकलन तथा संकलन तथा व्याख्या करना, थर्ड ऑप्शन दे रखा है कि निष्कर्ष निकालना तथा सामान्यीकरण करना, और फोर्थ ऑप्शन दिया है कि समस्या को समझना और परिभाषित करना। तो यार अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो यहाँ आप देखोगे सेकंड जो ऑप्शन दे देख आंकड़ों का संकलन करना और व्याख्या करना, ये बिल्कुल गणित से रिलेटेड है। थर्ड भी देखोगे तो निष्कर्ष निकालना तथा सामान्यीकरण करना, ये भी गणित से रिलेटेड है। और फोर्थ देखोगे समस्या को समझना और परिभाषित करना, ये भी गणित से रिलेटेड है। परंतु वहीं पर अगर आप फर्स्ट ऑप्शन देखोगे तो शारीरिक सौष्ठव को अधिक महत्व देना, ये गणित से रिलेटेड नहीं है। और यहाँ पर यही पूछा है कि निम्न में से कौन सा चरण समस्या समाधान विधि का नहीं है, वो भी किसके, गणित का। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा आंसर, क्योंकि ये गणित की समस्या समाधान विधि का कथन नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर नंबर फर्स्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं कि आपको दे रखा है कि एक गणित अध्यापक, ठीक है, गणित अध्यापक है ने कक्षा, एक कक्षा, एक छात्र, सॉरी, एक गणित अध्यापक ने एक छात्र है विवेक से निम्न प्रश्न को हल करने के लिए कहा, ठीक है। कौन से प्रश्न को हल करने के लिए कहा, तो यहाँ देखते हैं एक संख्या x को पांच चार बटे पांच से गुणा करो, ठीक है। तो देखो अगर हम विवेक की बात करें तो यार विवेक ने क्या कर दिया, अगर हम विवेक की बात करें, ठीक है, विवेक, विवेक को कहा कि एक संख्या है x, और x का मान अगर मैं कुछ मान लूं, माना कि 20 है, तो उसे कहा कि इस 20 को गुणा करना है किससे, चार बटे पांच से गुणा करो। लेकिन भूलवश उसने उस संख्या को चार बटे पांच से क्या कर दिया, भाग दे दिया। तो यार विवेक को करना था क्या गुणा, परंतु उसने गुणा ना करते हुए चार बटे पांच से दे दिया भाग। तो चार बटे पांच से अगर भाग दोगे तो आएगा बीस गुणा पांच बटे चार, और आगे सॉल्व करोगे तो चार एकम चार, चार पंचे बीस, तो पचम कितना आ जाएगा पच्चीस। मतलब जो विवेक ने आंसर लाया है वो कितना लाया है, पच्चीस। आगे देखते हैं कि सही उत्तर नहीं बता पाया, बिल्कुल, क्योंकि उसे गुणा करने के लिए कहा था, उसने भाग दिया, मतलब जो पच्चीस है वो सही उत्तर नहीं है। दूसरे छात्र विनय ने सही उत्तर बताया। अब सही उत्तर बताया कौन ने, विनय ने। तो अगर हम विनय की बात करें यार, तो विनय ने सही उत्तर बताया है, तो उसने बीस में गुणा किया होगा किसका, चार बटे पांच का, तो आंसर आया होगा कितना, सोलह लाया होगा कौन ने, विनय ने। तो यार विनय ने आंसर लाया है सोलह और विवेक ने लाया है पच्चीस, सही उत्तर बताया। तो प्रश्न का उत्तर क्या है, तो option number first, second, third और फोर्थ यहाँ दे रखा है। तो देखो क्वेश्चन पढ़ोगे तो यहाँ है कि विनय का उत्तर सही है, ठीक है, यहाँ पे विनय का उत्तर सही है, तो विनय का उत्तर होगा विवेक के उत्तर से अधिक। तो देखो विवेक ने लाया है पच्चीस और विनय ने लाया है कितना, सोलह, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया, उसने बोला कि विवेक के उत्तर से अधिक, जो कि गलत है विनय का उत्तर। सेकंड बोला विवेक के उत्तर से कम, तो देखोगे तो विवेक का है पच्चीस और विनय का कितना है सोलह, तो जो कि बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर सेकंड होगा राइट आंसर कि विवेक के उत्तर से कम आएगा कौन का, विनय का उत्तर, और बिल्कुल कम आया है, मतलब आंसर नंबर सेकंड होगा इसका राइट आंसर, बाकी सारे गलत होंगे। तो कोशिश करिए यार, अगर समझ में ना आए तो थोड़ा सा वीडियो बैक कर लीजिए और एक बार और देख लो, और एक बार पहले क्वेश्चन ध्यान से जरूर पढ़ना। गणित का एक फंडा ही अंक गणित का कि जब तक जितने ज्यादा बार आप क्वेश्चन पढ़ेंगे उतने अच्छे से आप इसे सॉल्व कर पाएंगे और समझ पाएंगे। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार यहाँ दे रखा है यार कि एक अध्यापक, ठीक है, एक अध्यापक क्षेत्रमिति पढ़ाता है, पढ़ा रहा है, ठीक है, क्या पढ़ा रहा है, क्षेत्रमिति, स्पेशली इस चीज को याद रखिए माइंड में। एक कक्षा ने, सॉरी, एक छात्रा ने कक्षा में खड़े होकर एक प्रश्न को अध्यापक से समझाने की अपील की। मतलब एक छात्रा है, उसने ये बोला अध्यापक से कि एक प्रश्न को समझाना है। छात्रा का प्रश्न इस प्रकार था कि, अब देखो यहाँ से स्टार्ट होता है प्रश्न, ठीक है, एक वर्ग की भुजा को, ठीक है, एक वर्ग की भुजा को 6 मीटर कम कर दिया जाता है तथा दूसरे भुजा को 10 मीटर बढ़ा दिया जाता है, तो इस प्रकार बने आयत का क्षेत्रफल कितना होगा। मतलब छात्रा ने ये पूछा कि एक वर्ग है, ठीक है, यहाँ मैं बता देता हूँ, वर्ग मतलब जिसकी चारों भुजा आपस में क्या हो, बराबर। उसने कहा कि एक भुजा को बढ़ा देते हैं कितना, यहाँ पर x आएगा और यहाँ पर आ जाएगा कितना, x, ठीक है, वर्ग है उस मतलब उसकी दोनों भुजा आपस में बराबर है। उसने बोला कि 6 मीटर कम कर दिया जाता है, मतलब भुजा को कर देते हैं x माइनस छः, और दूसरी भुजा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर वो बोल देता है कि एक दूसरी भुजा को 10 मीटर बढ़ा दिया जाता है, मतलब ये भुजा हो जाएगी x प्लस दस। मतलब आप ऐसा कुछ कर सकते हैं कि इसको 10 मान लो, ठीक है, ये जोड़ दिया और ये माइनस किया कितनी, 6, एक भुजा को 6 कम किया दूसरी को 10 बढ़ा दिया, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा। उपरोक्त, ठीक है, उपरोक्त के अनुसार अध्यापक का उत्तर होगा। अब अध्यापक से ये पूछा कि ये वर्ग दिया था और एक भुजा को 6 मीटर कम कर दिया और दूसरी को 6 मीटर 10 मीटर बढ़ा दिया, तो बनने वाले आयत का जो क्षेत्रफल है वर्ग के क्षेत्रफल का कितना होगा। तो यार पहला ऑप्शन दे रखा है कि वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर, सेकंड है वर्ग के क्षेत्रफल से अधिक, और थर्ड है वर्ग के क्षेत्रफल से कम, और फोर्थ है आंकड़े अधूरे हैं इसलिए प्रश्नों के प्रश्नों को हल नहीं किया जा सकता। तो यार ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर होगा। वो क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर अभी भी x की वैल्यू ना हमें यहाँ पता थी, x की वैल्यू ना हमें यहाँ पता है, इसलिए ये बताया नहीं जा सकता कि यहाँ पर ये क्षेत्रफल इसका अधिक आएगा या इसका कम आएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। आंकड़े अधूरे हैं इसलिए प्रश्न को हल नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर छठवां इस प्रकार से दे रखा है, जैसे ये प्रश्न आपको दे रखा है यहाँ पर कि अमित ने विद्यालय में सोलह, अमित के विद्यालय में 16 मीटर भुजा का एक वर्ग वर्गाकार पार्क है, ठीक है, जो अमित है उसके विद्यालय में 16 मीटर भुजा का एक वर्गाकार पार्क है जो कि आपको यहाँ दिख रहा है, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, थोड़ी सी ऊपर नीचे लिख दिया, बाकी कोई दिक्कत नहीं, ए बी सी डी एक वर्गाकार पार्क है। उसके अंदर उस वर्ग की भुजा को स्पर्श करता हुआ एक वर्गाकार मैदान है, ठीक है, एक वृत्ताकार मैदान है, बिल्कुल आपको दिख रहा होगा एक वर्ग के अंदर एक वृत्ताकार मैदान है, जैसा आकृति में दिखाया गया है। दी गई आकृति के आधार पर वृत्ताकार मैदान का क्षेत्रफल बताओ। तो यार अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक की भुजा हमें कितनी दे रखी है, 8, चीजें समझना, ये मध्य बिंदु होगा और ये मध्य बिंदु होगा तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो भुजा होगी, ये वाली देखो, ये टोटल आठ थी तो ये हो जाएगी ऊपर की चार, तो नीचे की भी कितनी हो जाएगी? चार, और ऊपर की चार तो नीचे की भी चार हो जाएगी, मतलब ये वाली भुजा का मान भी कितना होगा? चार, और यही किसका काम करेगी? त्रिज्या का, मतलब वृत्त की त्रिज्या हो जाएगी चार। और अगर हम क्षेत्रफल की बात करें, वृत्त का क्षेत्रफल तो आप जानते होंगे पाई आर स्क्वायर फॉर्मूला होता है, तो पाई का पाई, आर का मान कितना है हमारे पास? चार, तो चार का वर्ग, सॉरी कितना? चार है, सॉरी सॉरी एक मिनट, यहाँ पर भुजा कितनी दे रखी थी? सोलह, कोशिश करिए यार थोड़ा सा गलत कर दिया, यहाँ पर आठ की जगह जाएगा सोलह, तो चार की जगह जाएगा कितना? आठ, तो ये वाली भुजा कितनी आ जाएगी? आठ, मतलब त्रिज्या कितनी है? आठ, और त्रिज्या अगर आठ है तो आठ का वर्ग कितना आ जाएगा? चौसठ, तो आ जाएगा आंसर कितना? चौसठ पाई, आंसर हो जाएगा चौसठ पाई, मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। सातवां कुछ इस प्रकार से दे रखा है कि राम ने बाजार से, ठीक है, जो राम है उसने बाजार से दो दर्जन केले खरीदे, ठीक है, समझिएगा, दो दर्जन केले खरीदे, केलों का एक बटे चार भाग, ठीक है, केलों का एक बटे चार भाग उसने छोटी अपने उसने छोटी बहन को दिया है, और उसके बाद शेष का एक बटे तीन भाग अपनी माँ को दिया है, शेष का एक बटे दो भाग अपने मित्र को दिया, और उसके पास अभी कौन सा भाग बचा। तो चीजें समझिए यार, उसने टोटल दो दर्जन केले खरीदे हैं, ठीक है, दो दर्जन केले खरीदे हैं, इसका मतलब केलों की संख्या कितनी है? टोटल चौबीस है, और केलों की संख्या चौबीस है तो उसने एक बटे चार भाग अपनी छोटी बहन को, तो इसका अगर एक बटे चार निकालोगे आप तो चौबीस का एक बटे चार कितना हो जाएगा? छः, तो छह केले उसने उसकी छोटी बहन को दे दिए, ठीक है, और उसके बाद एक बटे तीन भाग अपनी माँ को दिए, ठीक है, शेष का। अब एक बटे छह अगर छोटी बहन को दे दिए तो इसमें से छह केले माइनस कर दो, बचे कितने? अठारह केले। इस शेष अठारह केलों में से अपनी माँ को दिए कितने? एक बटे तीन। तो यार अगर एक बटे तीन निकाल दे किसका, तो उनकी माँ को दे दिया उनने कितने? इसका एक बटे तीन, और अठारह का एक बटे तीन आ जाएगा कितना? छह। तो अभी केले कितने बचे हैं? तो छह केले अगर माइनस करोगे तो बचेगा कितना? बारह। तो अभी जो बारह केले शेष बचे हैं उसका एक बटे दो भाग, ठीक है, एक बटे दो भाग मित्र को दे दिए, तो बारह का एक बटे दो अगर आप निकालोगे तो आएगा कितना? छह केले, और बारह में से फिर से छह केले घटाओगे तो अभी शेष कितने हैं उसके पास? तो शेष केले हैं, सॉरी शेष केले हो जाएंगे कितने? छह, और छह शेष केले हो जाएंगे तो उसने यही बोला कि उसके पास कौन सा भाग बचा था, और फाइनली उसके पास छह केले बचे, समझना उसके पास कितने केले बचे? छह, टोटल कितने थे? चौबीस, तो छह एकम छह, छह चौक चौबीस, तो कौन सा भाग बचा? एक बटे चौथा भाग, और एक बटे चौथा मतलब ऑप्शन नंबर सी होगा इसका राइट आंसर। कुल केलों का एक चौथाई भाग उसके पास अभी बचा है। तो यार इस प्रकार का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट कीजिए, क्या है कि ये जो पैड हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, लिपि में थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि इसमें अभी थोड़ी प्रैक्टिस नहीं है हमें लिखने की, इसलिए हो सकता है यहाँ एडजस्ट ना हो पा रहा हो, पर कोशिश करिए चीजें समझे आप।
क्वेश्चन नंबर आठवां कुछ इस प्रकार से दे रखा है कि प्रोजेक्ट यथार्थ, ठीक है, प्रोजेक्ट यथार्थ जीवन का एक ही भाग है, ठीक है, मतलब ये बोल सकते हैं कि जो प्रोजेक्ट यथार्थ जीवन का एक ही भाग है जो विद्यालय में प्रदान किया जाता है, यह कथन किसका है? मतलब ऐसा किसने कहा था कि जो प्रोजेक्ट है वो यथार्थ जीवन का एक ही भाग है, और यह किसने कहा था, मतलब यह कथन किसका है? तो ऑप्शन नंबर पहला अगर देखोगे तो स्टीवेंसन, सेकंड है पार्कर, थर्ड है बेलार्ड और फोर्थ है मैक्यू, सॉरी मैकडूगल का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका यार होगा फर्स्ट आंसर, स्टीवेंसन ने ही ये कहा था कि जो प्रोजेक्ट कार्य है वो यथार्थ जीवन, ठीक है, जो प्रोजेक्ट कार्य है वो यथार्थ जीवन का एक भाग है जो विद्यालय में प्रदान किया जाता है, और यह कथन हो जाएगा किसका, तो स्टीवेंसन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जो मोनिका है, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन हो जाएगा कि मोनिका अपने स्कूल को कुछ लड्डू लेकर जाती है, ठीक है, कुछ लड्डू लेकर गई है कौन, मोनिका अपने स्कूल। वह अपने लड्डुओं का एक बटे पांच भाग अपने दोस्त, अपने दोस्त नेम पाल को तथा एक बटे तीन भाग सोहन पाल को देती है। यदि अंत में उसके पास सात लड्डू बचे तो प्रारंभ में उसके पास कितने लड्डू थे? यार अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ लड्डू लेकर गई है वो, ठीक है, कुछ लड्डू लेकर गई है, तो हमने मान लिया कि वो एक्स लड्डू लेकर गई, उसमें से एक बटे पांच भाग उसने किसको दिया, अपने नेमपाल को दे दिए, इसका एक बटे पांच नेमपाल को दिया, एक बटे तीन भाग सोहन पाल को दिए, ठीक है, कितना, एक बटे तीन भाग सोहन पाल को दिए, और उसके पास अभी कितने बचे हैं, सात लड्डू बचे हैं। तो यार एक्स का एक बटे पांच निकाल लोगे और एक्स का एक बटे तीन निकाल दोगे, ये टोटल उसने एक तो ये वाले दिए हैं नेमपाल को और ये वाले दिए हैं सोहन पाल को, तो इतने लड्डू उसने बांट दिए और उसके पास अभी बचे कितने हैं, सात, और सात बचे हैं, इसका मतलब टोटल कितने थे, एक्स, और एक्स में से अगर हम इतना माइनस कर दें जो उसने बांटे हैं तो आ कितना जाएगा जो उसके पास बचे हैं वो, तो फाइनली उसके पास टोटल लड्डू की कितनी संख्या थी। तो अगर आप इसे सॉल्व करेंगे यार, तो सॉल्व करते हैं, इधर कर लेते हैं ना, एक्स माइनस कोष्टक के अंदर की जो है यहाँ पर आ जाएगा कितना, पांच एक्स, और ये कितना है तीन, सॉरी पांच बटे एक्स, सॉरी एक्स बटे पांच, और यह आ जाएगा कितना प्लस एक्स बटे तीन, बराबर से कितना है सात, पांच और तीन का एलसीएम लोगे तो कितना आ जाएगा आठ, और अंश में कितना आ जाएगा तो देखो पांच, पांच और तीन का एलसीएम, यहाँ पांच और तीन का जब एलसीएम ले रहे होंगे तो पांच और तीन का एलसीएम कितना आ जा रहा होगा तो पंद्रह, पांच का भाग दोगे पंद्रह में तीन बार और तीन का एक्स में गुणा करोगे तो तीन एक्स प्लस तीन का पंद्रह भाग दोगे पांच बार और पांच का एक्स में गुणा करोगे तो कितना एक्स, पांच एक्स, ठीक है, बराबर से कितना है यहाँ पर सात, और ये माइनस हो रहा है किससे, तो एक्स से। और आगे अगर हम सॉल्व करेंगे तो एक्स माइनस तीन और पाँच कितना, आठ एक्स बटे में कितना, पंद्रह, बराबर से कितना, सात। और आगे सॉल्व करेंगे तो पंद्रह का एक्स में गुणा होगा तो पंद्रह एक्स माइनस आठ एक्स बराबर से कितना आएगा, सात। और इसके बटे में कुछ नहीं है, मतलब कितना है अभी, पंद्रह है, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट करिए, पंद्रह में से आठ जाएगा तो बचेगा कितना, सात एक्स बचेगा, और बराबर से कितना है यहाँ पर, सात, और बटे में कितना है हमारे पास अभी, पंद्रह। और आगे सॉल्व करेंगे तो सात से सात कट गया तो एक्स का मान फाइनली आया कितना जाएगा, पंद्रह। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि उसके पास टोटल कितने प्रारंभ में कितने लड्डू थे, तो ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, पंद्रह लड्डू। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि गणित की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम आकृतियों अथवा आकारों का अध्ययन करते हैं, ठीक है, आकृतियों अथवा आकारों का अध्ययन करते हैं तो अंकगणित, ज्यामिति शाखा या बीजगणित या यह सभी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है यार इसका राइट आंसर, ज्यामिति शाखा के अंतर्गत हम आकृति तथा आकारों का अध्ययन करते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से यार अगला कि जो सोहन है गणित विषय के शिक्षक है, ठीक है, जो सोहन सॉरी मोहन है वो गणित विषय के शिक्षक है, वह एक प्राथमिक स्कूल में गणित पढ़ाते हैं। उसकी कक्षा में कई छात्र मंदबुद्धि वाले हैं। वह मंदबुद्धि छात्रों को भी सभी छात्रों के समान स्तर पर लाना चाहता है, मंदबुद्धि वाले छात्रों को समान स्तर पर लाना चाहता है, मतलब जो अच्छी बुद्धि वाले हैं उनके स्तर पर। उसके द्वारा मंदबुद्धि छात्रों के स्तर में सुधार लाने हेतु उपयोगी परीक्षा कौन सी होगी, ठीक है, मंदबुद्धि परीक्षण या फिर विश्लेषणात्मक परीक्षण या सृजनात्मक परीक्षण या निदानात्मक परीक्षण। तो यार ऑप्शन नंबर इसका डी होगा राइट आंसर, निदानात्मक परीक्षण। जब तक उनकी समस्याओं का निदान नहीं करेगा जो कि मंदबुद्धि के छात्र है, तब तक वो उनको अच्छी बुद्धि मतलब एक अच्छे स्तर वाले स्टूडेंटों के लेवल में नहीं ला पाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा इसका right answer. Question number twelve कुछ इस प्रकार से दे रखा है यार कि एक गणित के शिक्षक पाठ्यक्रम के विषय में इस प्रकार कहते हैं, ठीक है, एक जो गणित के शिक्षक है वो पाठ्यक्रम के विषय में इस प्रकार कहते हैं कि पाठ्यक्रम जो कि बालक की वर्तमान तथा भविष्य की आवश्यकताओं को देखते हुए निर्मित किया गया हो, उसे निश्चित रूप से उसकी रचनात्मक शक्तियों के विकास का प्रयत्न करना चाहिए। यह कथन किस गणितज्ञ का है? मतलब ये पूरा का पूरा जो हमने पिंक कर दिया है, आप इसे पढ़ लीजिए कि पाठ्यक्रम जो कि बालक की वर्तमान तथा भविष्य की आवश्यकताओं को देखते हुए निर्मित किया गया हो, उसे निश्चित रूप से उसकी रचनात्मक शक्तियों के विकास का प्रयत्न करना चाहिए। यह कथन किस गणितज्ञ का है? तो पहला है पेस्टालॉजी, सेकंड है टी रेमार्ट और थर्ड है हर्बर्ट और फोर्थ है लॉक का। तो यार ये जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा आंसर। ये कहा था किसने? तो टी रेमार्ट का यह कथन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि आकृति को देखकर, ठीक है, आकृति को देखकर नीचे दिए गए कथन में कौन सा कथन सत्य है बताइए, ठीक है। ये आकृति इसे आप देख लीजिए क्योंकि टाइप नहीं हुई थी, हमने अभी बना दी। तो पहला है कि अर्धवृत्त पर बना कोण 180 का होता है, जो कि गलत है बिल्कुल। अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, ठीक है, जो अर्धवृत्त इस पर बना कोण ये क्या हो जाएगा यहाँ पर 90 डिग्री समकोण होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर डायग्राम के अनुसार। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि गणित की विधि जिसका मुख्य सिद्धांत, ठीक है, गणित की विधि जिसका मुख्य सिद्धांत जीवन द्वारा सिखाना या क्रिया द्वारा सीखना है, ठीक है, गणित की सॉरी गणित की विधि जिसका मुख्य सिद्धांत जीवन द्वारा सिखाना तथा क्रिया द्वारा सीखना है वह है। तो ऑप्शन नंबर पहला है प्रयोगशाला विधि, निगमन विधि, विश्लेषण विधि और प्रयोजना विधि। तो यार ऑप्शन नंबर डी ही है इसका राइट आंसर, प्रयोजना विधि, जिसमें क्या होता है कि इसका मूल सिद्धांत होता है जीवन द्वारा सीखना तथा क्रिया द्वारा सिखाना। ऑप्शन नंबर डी है इसका राइट आंसर। तो अगला जो क्वेश्चन है यार, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा कुछ इस प्रकार से है कि मध्यकाल में, मध्यकाल के महान गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त गुप्त के अनुसार कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, कौन सा कथन सही नहीं है वह देखना है। तो पहला ऑप्शन दे रखा है कि धन संख्या और ऋण संख्या का गुणनफल ऋण संख्या होती है। तो धन संख्या मतलब दो और ऋण संख्या मतलब माइनस टू का गुणनफल क्या होता है, उनने बोला ऋण संख्या होती है, तो चाहो तो माइनस चार होगा, पहला ऑप्शन तो सही है। दूसरा है कि धन संख्या को ऋण संख्या से भाग देने पर भागफल धन संख्या आती है। धन संख्या मतलब दो और ऋण संख्या मतलब माइनस दो से जब भाग देने पर उनमें आता क्या है माइनस वन, और उन्होंने क्या है कि एक धन संख्या आती है जो कि बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर उसने पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही होगा इसका राइट आंसर, यह सही नहीं है। थर्ड पढ़ोगे ये भी सही है कि धन संख्या और धन संख्या का गुणा मतलब दो गुणा दो करने पर कितना आता है, एक धन संख्या आती है जो कि सही है। फोर्थ है ऋण संख्या और ऋण संख्या का गुणा करने पर एक धन संख्या आती है, मतलब माइनस दो गुणा माइनस दो करेंगे तो, तो भी कितना आएगा चार, जो कि ये भी सही है। तो यार ऑप्शन नंबर सेकंड इसका गलत, जो कि राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दे रखा है यार कि किसके अनुसार संगीत मानव के अवचेतन मन का, ठीक है, संगीत जो है मानव के अवचेतन मन का अंक गणित की संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है। तो ये आर्यभट्ट, नेपोलियन, लेबनीज और ब्रेन। तो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर। यह लेबनीज ने कहा था कि जो है संगीत मानव के अवचेतन मन का, ठीक है, और अंक गणित किसी संख्या, सॉरी अंक गणित की संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है। तो ऑप्शन नंबर सी है राइट आंसर। ये कहा था कौन ने, तो लेबनीज ने यार। तो हमने इन परिभाषाओं से रिलेटेड एक वीडियो डाल रखा है, आप चाहो तो पीछे जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवा कुछ इस प्रकार से दे रखा है यार कि जो अभिक्रमित, ठीक है, अभिक्रमित, अभिक्रमित अनुदेशन एक ऐसी शिक्षण प्रक्रिया है जिसमें बालक के वातावरण को सुव्यवस्थित एवं पूर्ण निर्धारित व्यवहारों को उसके, उसमें विकसित कर लिया जाता है, ठीक है। तो जो अभिक्रमित अनुदेशन एक ऐसी शिक्षण प्रक्रिया है जिसमें बालक को, बालक के वातावरण को सुव्यवस्थित कर पूर्व निर्धारित व्यवहारों को उस, उसमें विकसित कर लिया जाता है। यह कथन किसका है, ठीक है। तो देखोगे तो पहला ऑप्शन है स्मिथ और मूरे का, सेकंड है कोरे का, थर्ड है नेपोलियन और फोर्थ है आर्यभट्ट। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर ये कहा था कोरे ने, मतलब यह कोरे का कथन है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, क्वेश्चन नंबर अठारहवा की राधा ने बाजार से दो जोड़ी मोजे, ठीक है, बारह दशमलव सात जीरो प्रति जोड़े की दर से, ठीक है, दो जोड़ी मोजे खरीदे हैं तथा एक दर्जन, ठीक है, एक दर्जन है, याद रखिएगा, अभ्यास पुस्तिका जो कि दो दशमलव तीन जीरो प्रति अभ्यास पुस्तिका की दर से खरीदी। यदि उसके पास एक सौ पैंतीस रुपए हो, ठीक है, एक सौ पैंतीस लिखा, वैसे एक सौ पैंतीस रुपए हो तो उसके पास कितना धन बचेगा। तो देखो यार, एक मोजा कितने का है, बारह दशमलव बारह दशमलव सात जीरो का, तो दो जोड़ी कितने के हो जाएंगे, तो ये जाएगा बारह, अगर हम इसका गुणा करेंगे तो बारह दूनी चौबीस और सात दूनी चौदह, मतलब यह आ जाएगा छब्बीस दशमलव चार जीरो रुपए के हो जाएंगे, ठीक है। बारह दूनी चौबीस रुपए टोटल टोटल हो रहा है और सात दूनी चौदह रुपए, तो एक रुपए इधर अगर हम दे देंगे तो ये हो जाएगा, सॉरी पच्चीस दशमलव कितना चार पाँच चार जीरो रुपए का हो जाएगा दो जोड़ी मोजा। और यहाँ देखोगे तो दो दशमलव तीन जीरो गुणा टोटल कितने उसने खरीदे हैं, यहाँ पर अभ्यास पुस्तिका की बात करें तो एक दर्जन, ठीक है, एक दर्जन मीन्स कितना हो जाएगा बारह, और अगर हम इसमें बारह का गुणा करें तो यार बारह शून्य शून्य बारह तीन छत्तीस का छह बचेगा कितना तीन, और बारह दूनी चौबीस, चौबीस और तीन कितना हो जाएगा सत्ताईस, मतलब सत्ताईस दशमलव साठ या छह जीरो रुपए के हो जाएंगे क्या ये अभ्यास पुस्तिका। टोटल अगर आप करोगे तो जीरो छः चार दस का शून्य बचेगा कितना एक, तो छः दूनी बारह और तेरह का तीन बचेगा एक, तो यहाँ हो जाएगा दो और दो चार और एक कितना पाँच, मतलब उसने तिरपन रुपए खर्च कर दिए। तो यार उसके पास एक सौ पैंतीस रुपए थे, उसने तिरपन रुपए मोजे और उत्तर पुस्तिका खरीदने में खर्च कर दी, तो बचाए कितने, तो जब पांच में से तीन घटाओगे तो कितना बचेगा दो, तेरह में से जब पांच घटाओगे तो बचेगा कितना आठ। तो यार उसने यही पूछा कि उसने कितने रुपए बचाए, तो उसने बचाए हैं बयासी रुपए। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका राइट आंसर। यार अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि यहाँ पर दे रखा है कि मोना प्राथमिक विद्यालय में गणित की शिक्षिका है, जो ठीक है मोना है वो प्राथमिक विद्यालय में गणित की शिक्षिका है, वह ज्यामिति पढ़ा रही है, याद रखिए ज्यामिति पढ़ा रही है कौन, मोना। उसने एक छात्र रितु से निम्न प्रश्न हल करके उत्तर बताने को कहा। और प्रश्न है कि दो कोण की माप का योग ऋजु रे, ऋजु कोण की माप के बराबर होता है, उसमें एक न्यून कोण है तो दूसरा कौन सा कोण होगा। ठीक है, मतलब ये जो पूरी समस्या दे रखी है वो कुछ इस प्रकार की है कि यार एक ऋजु रेखी लाइन मतलब आप जानते ही होंगे, और ये कोण अगर एक न्यून कोण है, ठीक है, ये वाला कोण अगर न्यून कोण है तो ये वाला कोण कौन सा होगा, ये पूछा गया है। यदि रितु ने सही उत्तर दिया, अब रितु ने उत्तर सही दिया है तो कौन सा सही उत्तर होगा, न्यून कोण हो नहीं सकता। अगर ये वाला न्यून कोण है तो ये कितना होगा, अधिक कोण होगा, मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर। और जिन लोगों की ज्यामिति थोड़ी कमजोर है तो कोशिश करिए, हमने क्या रखे हैं, छह लेक्चर अलग से डाले हैं ज्यामिति के और एक ढाई घंटे का लेक्चर अलग से डाला है। अगर आप इतना कर लेते हैं तो ज्यामिति में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहो तो आप जाके देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि यहाँ देखोगे राम एक दिन में किसी पुस्तक का एक बटे चार भाग पढ़ लेता है और जो श्याम है उसी पुस्तक का एक बटे तीन भाग पढ़ लेता है। तो जो यार श्याम ने, राम ने एक बटे चार भाग पढ़ता है एक दिन में और श्याम एक बटे तीन भाग पढ़ता है। इस प्रकार छह पुस्तकें राम को दी, ठीक है, जो राम को टोटल पुस्तकें कितने दी है, छह पुस्तकें दी तथा चार पुस्तकें, ठीक है, चार पुस्तकें श्याम को दी है। तो पहले कौन अपने पुस्तक को पढ़ लेगा, तो यहाँ पर यार देखो एक बटे चार जो दे रखा है, एक बटे चार पुस्तक राम पढ़ता है कितने दिन में, एक दिन में। तो यार पूरी पुस्तक को पढ़ने में वो कितना समय लगा लेगा, तो आप अगर जब इसे जोड़ेंगे, ठीक है, इसे जोड़ेंगे तो वो टोटल कितने दिन ले रहा है, चार दिन में एक पुस्तक पढ़ता है। या तो फिर हम ऐसा कुछ बोल सकते हैं यार कि वो एक दिन में, ठीक है, कि एक दिन में कितना पढ़ता है, एक बटे चार, और एक दिन में एक बटे चार पढ़ता मतलब पूरी पुस्तक पढ़ने में, एक पुस्तक पढ़ने में चार दिन लेगा और उसे छह पुस्तक दिए तो टोटल कितने दिन हो गए, चौबीस दिन। मतलब चौबीस दिन में राम पढ़ लेगा पूरी की पूरी छह पुस्तक। वहीं पर अगर हम श्याम की बात करें तो वो एक दिन में एक बटे तीन पुस्तक पढ़ता है, और एक दिन में एक बटे तीन पढ़ता मतलब पूरी पुस्तक कितने दिन में पढ़ लेगा, तो तीन दिन में। और इसे कितनी पुस्तक दी गई, तो चार पुस्तक दी गई, तो टोटल कितने दिन लगा देगा, बारह दिन। कौन, यह श्याम और यह कौन, राम। तो यहाँ पर यह पूछा है कि पहले कौन अपने पुस्तकों को पढ़ लेगा, तो राम या श्याम। तो यहाँ देखो यार पढ़ा कौन ने बारह दिन में, वो भी किसने, श्याम ने, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार दे रखा है यार, किसवा की सरस्वती गणित की शिक्षिका है, ठीक है, जो सरस्वती गणित की शिक्षिका है वह कक्षा पाँच, कक्षा पाँच में आयतन संबंधित अध्याप अध्यापक अध्ययन पढ़ा रही, यह ये हो जाएगा कक्षा पाँच में वो एक अध्याय पढ़ा रही है, वो भी कौन सा, आयतन संबंधित। उसके अनुसार कोई वस्तु जितना स्थान घेरती है वह क्या कहलाती है। यार तो एक देखो पांचवी क्लास की एक शिक्षिका है सरस्वती, वह पांचवी क्लास वालों को पढ़ा रही है, आयतन संबंधित अध्याय पढ़ा रही है। उसके अनुसार कोई वस्तु जितना स्थान घेरती है वह क्या कहलाती है, तो क्षेत्रफल, परिमाप, आयतन या फिर माप। तो यार ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर। कोई वस्तु जितना स्थान घेरती है वह उसका आयतन कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा यार कि किसी गणितज्ञ, ठीक है, किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना किस मूल्य से संबंधित है, ठीक है, किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना किस मूल्य से संबंधित है, तो ऑप्शन पहला बौद्धिक मूल्य, प्रयोगात्मक मूल्य, सौंदर्यात्मक मूल्य या इनमें से कोई नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी ही है इसका राइट आंसर कि किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना यह कहलाता है कौन सा मूल्य, तो किसी गणितज्ञ के कार्यों की प्रशंसा करना कहलाता है सौंदर्यात्मक मूल्य, मतलब ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईसवा हो जाएगा कि निम्न में से किस आंकड़े किस आंकड़े को दर्शाने के लिए आप एक आयत चित्र का प्रयोग करेंगे, ठीक है, मतलब हमें एक आयत चित्र का प्रयोग करना है किसी निम्न में से किस आंकड़े को, मतलब ये जो चार आंकड़े दे रखे इनमें से कौन सा आयत को निर्मित करता है। तो पहला दिया है कि एक डाकिए के थैले में विभिन्न क्षेत्रों, ठीक है, विभिन्न क्षेत्रों के पत्रों की संख्या। सेकंड है किसी खेलकूद प्रतियोगिता में प्रत्याशियों की संख्या। और थर्ड है किसी स्टे, किसी रेलवे स्टेशन पर प्रातः सात बजे से सायं सात बजे तक रेलगाड़ी से जाने वाले यात्रियों की संख्या। और फोर्थ ऑप्शन है कि पाँच कंपनी द्वारा निर्मित कैसेट कैसेटों की संख्या। तो आप एक चीज समझिए यार, देखो सेकंड तो खेलकूद में प्रत्याशी जो भाग ले रहे हैं वह आयत क्या है, आयत के चित्र को प्रदर्शित नहीं करेंगे, मतलब ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वो तो आंसर हो नहीं सकता। वहीं पर अगर हमें जब थर्ड ऑप्शन को देखेंगे तो रेलवे स्टेशन पर सुबह सात से शाम को सात बजे तक कितने लोग जा रहे हैं ये भी आयत को निर्मित नहीं कर सकते, मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड भी आंसर नहीं हो सकता। बचता है पहला कि डाकिए के थैले में विभिन्न जो विभिन्न क्षेत्रों के पत्र जो दिए हैं वो भी कर सकता है और ऑप्शन नंबर डी भी। परंतु ध्यान से देखोगे तो यार डाकिए के जो थैले में होते हैं वो अलग अलग आकार के होते हैं, इसलिए ये आयत को प्रदर्शित नहीं करेंगे, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट भी आंसर नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर डी है इसका राइट आंसर कि पाँच कंपनी द्वारा निर्मित कैसेटों की। आपने अगर टेप देखा होगा पुराने जमाने में तो इस प्रकार का टेप होता था जो कि हर एक कितनी भी कंपनियाँ बनाए, परंतु हर कंपनियाँ अगर जो कैसेट बनाएगी, जो टेप बनाएगी, वो सबके आकार क्या रहेंगे, समान और आयताकार, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि रितु ने, ठीक है, रितु ने बाजार से तरबूज खरीदती है, ठीक है, बाजार से एक तरबूज खरीदा उन्हें रितु ने, जिसका वजन चार किलो छह सौ ग्राम था। तो यहाँ अगर देखेंगे तो चार किलो और छह सौ ग्राम था। वह उसे दो भागों में, दो बराबर भागों में बांट देती है। तो दो भागों में बांटेंगे तो ये दो, चार किलो का हो जाएगा दो किलो, छह सौ ग्राम का हो जाएगा तीन सौ ग्राम बांटती है। पुनः आधे भाग के दो बराबर भाग करती है, मतलब पुनः आधे भाग। तो देखो पहले आधा तो ये हो चुका है, इसको फिर से आधा करती है, तो ये हो जाएगा दो का आधा एक और तीन सौ का हो जाएगा कितना, 150 कर देती है। अब सबसे छोटे टुकड़े को पुनः दो भागों में बांटती है, मतलब इस टुकड़े को पुनः दो भागों में बांटती है। तो यार एक का आधा कितना हो जाएगा? 500 ग्राम, ठीक है, एक का आधा हो जाएगा 500 ग्राम और 150 का कितना हो जाएगा? 75 ग्राम। इस प्रकार सबसे छोटे टुकड़े का वजन कितना होगा? तो जब 500 और 75 को जोड़ोगे तो कितना जाएगा? 575 ग्राम। तो सबसे छोटे का भार कितना होगा? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका राइट आंसर, 575 ग्राम। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा कि जो रिजवान है वह रिजवान एक प्राथमिक विद्यालय में गणित के शिक्षक है। आंकड़े संबंधित अध्याय अध्याय को समझाते हुए एक प्रश्न श्यामपट्ट पर इस प्रकार लिखा कि पांच छात्रों की आयु क्रमशः कितनी है? पंद्रह वर्ष, बारह वर्ष, नौ वर्ष, ग्यारह वर्ष और तेरह वर्ष है। इन छात्रों की आयु का माध्य क्या होगा? एक छात्र अंकित ने प्रश्न को इस प्रकार से हल किया। अब देखो अंकित ने करा क्या है, इस प्रकार से जो हल किया है तो उन्हें अंकित ने कर दिया कि पंद्रह प्लस बारह प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस तेरह, ठीक है, बटे में लिख दिया कितना? दो, और यहाँ पर साठ बटे दो लिख दिया, बराबर से कितना कर दिया? तीस, ठीक है। तो छात्र द्वारा हल किए गए प्रश्न से यह निष्कर्ष निकलता है। तो ऑप्शन पहला है, छात्र यह समझता है कि माध्य उसी प्रकार की इस प्रकार किया जाता है, ठीक है। तो हम खुद जानते हैं कि माध्य इस प्रकार से सॉल्व नहीं किया जा सकता, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका, तो ये क्या हो जाएगा? गलत। सेकंड है कि छात्र से पूछा गया प्रश्न उसके पाठ्यक्रम से नहीं है, ठीक है, तो ये हमें नहीं पता, इसलिए ऑप्शन नंबर सेकंड भी इसका गलत। थर्ड है कि छात्र माध्य संबंधित अवधारणा से अनभिज्ञ है। बिल्कुल, यदि अगर अंकित ने क्वेश्चन सॉल्व किया है इसका मतलब ये जानता था होगा, और अगर ये जानता तो सही सॉल्व करता, परंतु यहाँ पर लिखा है कि छात्र माध्य संबंधित अवधारणा से अनभिज्ञ है, तो ऑप्शन नंबर सी ही होगा राइट आंसर, क्योंकि वो ये चीजें नहीं जानता माध्य निकालना नहीं, तो वो करता क्या माध्य निकालने के लिए, जितने आंकड़ों को जोड़ा गया है तो पांच आंकड़ों को जोड़ा गया है तो यहाँ भाग किससे देता, पांच से, तो आंसर कितना आता? बारह, तो ये सही होता, परंतु ये अवधारणा वह नहीं जानता, मतलब अनभिज्ञ था। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दे रखा है कि जो रामदेव है, ठीक है, वो प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक है, रामदेव प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक है, उसके अनुसार गणित सभ्यता का दर्पण है। उसके द्वारा कहे गए कथन से गणित की प्रकृति का कौन सा मूल्य झलकता है? सामाजिक मूल्य, अनुशासन संबंधित मूल्य, व्यवहारिक मूल्य या सांस्कृतिक मूल्य। तो सभ्यता सॉरी गणित सभ्यता का दर्पण है, तो इससे झलकता है कौन सा? सांस्कृतिक मूल्य। ऑप्शन नंबर डी होगा right answer. Question number twenty seven दे रखा है यार, वीडियो की लेंथ लंबी हो रही पर कोशिश करिए, गणित का प्रैक्टिस सेट इससे छोटे में पॉसिबल ही नहीं है। इन सभी संख्याओं को सॉल्व करना है यार, तो यहाँ ये पहली संख्या, दूसरी संख्या और तीसरी, अगर हम इसे जोड़ें तो 8.536 सेकंड है zero point zero zero six four और थर्ड है कितना जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर। इधर भी जीरो लगा देते इधर भी, क्योंकि ये तीनों संख्या की थी प्लस की। इन्हें जब जोड़ेंगे तो आ जाएगा फोर, छः दूनी बारह, बारह और चार सोलह का छः बचेगा एक, तीन और एक चार, पाँच का पाँच दशमलव और यहाँ आठ। माइनस कितना करना है तो ये वाली संख्या माइनस करनी है, तो माइनस करना है three point seven seven five और यहाँ जाएगा जीरो। सॉल्व करोगे तो यहाँ जाएगा कितना यार फोर, छः में से जब पाँच जाएगा तो एक, चौदह में से सात जाएगा तो सात, यहाँ पर भी चौदह में से सात जाएगा तो सात और दशमलव, यहाँ बचेगा सात में से तीन जाएगा तो चार, तो ऑप्शन ऐसा कुछ आएगा आंसर चार दशमलव डबल सेवन वन फोर, जो कि ऑप्शन में नहीं है, परंतु ये होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि यार क्वेश्चन नंबर अठवा अठारवा किसके अनुसार व्यापक महत्व, ठीक है, दिया क्या है, व्यापक महत्व की दृष्टि से गणित सभी प्रकार की औपचारिक निगमनात्मक तार्किक योग्यता का विकास है। ठीक है, यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रखा है कि व्यापक महत्व की दृष्टि से गणित सभी प्रकार की औपचारिक निगमनात्मक तार्किक योग्यता का विकास है, ये किसने कहा था? तो कामेट ने, व्हाइटलैंड ने, बेकन ने या फिर लॉक ने। तो यार मैंने जो पिछला लेक्चर एक डाल रखा है पीछे परिभाषाओं से रिलेटेड, आप उसे अवश्य देख लीजिए, क्योंकि जितने प्रैक्टिस सेट अब हम लगा रहे हैं उनमें मैक्सिमम यही चीजें मिल रही है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर की व्हाइटलैंड ने यह कहा था कि व्यापक, सॉरी व्हाइटलैंड ने कहा था कि व्यापक महत्व की दृष्टि से गणित सभी प्रकार की औपचारिक निगमनात्मक निगमनात्मकता तार्किक योग्यता का विकास है। क्वेश्चन नंबर उनतीसवां हो जाएगा कि मोहन कक्षा तीसरी का छात्र है। ठीक है, जो मोहन है वो कक्षा तीसरी का छात्र है। गणित शिक्षण के दौरान अध्यापक ने x तथा y का योग ज्ञात कीजिए ऐसा पूछा है। X तथा y का योग ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न को हल करते समय छात्र मोहन इस प्रकार का उत्तर लिख, लिखा, x तथा y का योग x माइनस वाई छात्र द्वारा किए गए इस उत्तर से ज्ञात होता है। ठीक है, मतलब उसे कहा कि यार x प्लस वाई बताओ, और उसने कर दिया क्या है हीरो ने, उसने कर दिया है x माइनस वाई कर दिया। ठीक है, तो इसमें उसने क्या गलती करी, चाहो तो देख लो। ऑप्शन फर्स्ट है कि छात्र को योग करना नहीं आता, सेकंड है छात्र को केवल घटाना आता है, छात्र अध्यापक के बाद सॉरी अध्यापक के बाद ध्यान से नहीं सुनता है। ठीक है, अध्यापक की जो बात है वो ध्यान से नहीं, यहाँ बात आएगा अध्यापक की बात सही से नहीं सुनता है। और फोर्थ है छात्र को योग या अंतर का वास्तविक ज्ञान नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर यार, वो योग और अंतर का वास्तविक ज्ञान नहीं है, इसीलिए उसने योग को भी क्या कर दिया, अंतर कर दिया। और अंतर भी पूछते तो भी एक्स माइनस वाई ही समथिंग समथिंग बताता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर।
लास्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा यार कि यहाँ दे रखा है आपको ये, ठीक है, तीन सही एक बटे चार और पाँच सही एक बटे चार, इसे अगर हम जोड़ेंगे तो पाँच और तीन यहीं जोड़ देता हूँ मैं, ठीक है, पाँच और तीन कितना आ जाएगा आठ, और प्लस कोष्टक में आपने ये पढ़ा होगा बिल्कुल भिन्न, चाहो तो मैंने भी पढ़ा है, आप वहां जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये इस संख्या को जोड़ेंगे तो इतना कुछ आएगा और माइनस, इसे जब जोड़ेंगे तो दो और एक कितना तीन, ठीक है, तीन प्लस एक बटे दो और प्लस कितना एक बटे चार, और आगे जब हम सॉल्व करेंगे तो यार ये एक बटे चार और एक बटे चार मतलब कितना आधा, तो आठ सही एक बटे दो इस पूरे का कैलकुलेशन होगा माइनस, इसे जब जोड़ेंगे हम तो आएगा कितना, ठीक है, तीन प्लस तीन बटे चार आएगा, तो आठ सही एक बटे दो माइनस तीन सही तीन बटे चार जब माइनस करोगे तो फाइनली जब माइनस कर रहे होंगे तो यहाँ पर आठ में से तीन जाएगा तो कितना जाएगा पाँच, और जब आप घटाएंगे एक बटे दो में से तीन बटे चार तो आ कितना जाएगा तो तीन बटे चार, ठीक है। जब इसे आप माइनस कर रहे होंगे तो आंसर आ जाएगा चार सही तीन बटे चार, ठीक है, ये होगा इसका right answer, option number second है इसका राइट आंसर। तो यार वीडियो कैसा लगा आप ये जरूर बताइएगा, और जितने भी लेक्चर होंगे थोड़े लंबे जरूर होंगे पर कोशिश करिए कि आप पूरा पूरा देखें, ठीक है। और जो आपको लगता है कि इसमें कुछ इंप्रूवमेंट होना चाहिए तो आप बिल्कुल अपने सजेशन कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो आने वाले लेक्चरों में वो सारी चीज़ें आपको इंप्रूवमेंट जरूर मिलेगी। और यदि आप कोई मैथ्स से रिलेटेड चैप्टर पढ़ना चाह रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आने वाले लेक्चर उसमें डाल दूंगा। तो यार वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत। जहाँ है सुरक्षित रहिए, अपना ध्यान रखिए।